बिहार के मजफर पुर में पिशले दो सालों में सैक्डो बच्चों की रहसिमय मौतों का खुलासा हो गया है बच्चों की मौते चम की नाम से कुख्यात एक बिमारी की वज़़ से हुई है भारत अमेरिका के विग्यानिकों की सैयुक्त रसर्च से पता चला है कि खाली पेट ज्यादा लीची खाने के कारण बच्चे बिमारी का शिकार हुए और बाद में उनकी मौत हो गई 1995 में पहली बार सामने आए मामलों के बाद साल 2014 तक हर साल लीची खाने की वज़़ से 100 से ज्यादा बच्चों की मौत हुई साल 2014 में मुजफर पुरिस्थित मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में भरती कराए गए 350 में से 112 बच्चों की मौत हो गई थी साल 2013 से मामले की जाँच कर रहे राष्टिय रोग नियंतरन केंद्र और अमेरिकी रोग नियंतरन और निशेट सेंटर की सायोगत जाँच में पता चला है कि लीची में मौजूद केमिकल की वज़़ से बच्चों की मौत हो रही थी रेसर्च में सामने आया की बच्चों ने सुबह खाली पेट जादा मात्रा में लीची खाली और शाम को खाना नहीं खाया जिसकी वज़़़ से बच्चों में ये बीमारी फैल गई शोद करताओं का कहना है कि राग को खाना नखाने के कारण शरीर में हाइपोगलाइसेमिया या लो बलड शुगर की प्रॉब्लम हो जाती है खासकर उन बच्चों में जिनके लीवर और मसल्स में ग्लाइकोजन ग्लुकोज को स्टोर करने की शमता सीमित होती है जिसके कारण शरीर में एनरजी पैदा करने वाले फैटी एसिद और ग्लुकोज का ऑक्सिकरन हो जाता है ऐसे में लीची खाने से पहले बच्चों पर गौर जरूर करें कि वो खाली पेट लीची ना खाएं